लें जनाब, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ tableau के अंदर dashboard कैसे बनाया जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफ़ैल है और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो तुसी सीख रहे हो ना, that's great. Let's jump into the Tableau screen. यहाँ पे सबसे पहला काम आपने क्या करना है, मैं यहाँ से जूम इन करता हूँ। यहाँ पे हम क्लिक करते थे मोस्ट ऑफ the time यहाँ पे न्यू शीट क्रिएट करने में, लेकिन अब हमने न्यू शीट के बजाय यहाँ पे dashboard पे क्लिक करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये हमारे पास इस तरीके से dashboard आ जाता है, ठीक है। अब आप देखेंगे कि जितनी भी आपने शीट्स बनाई थी वो आपके पास यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आ रही होंगी लाइक this, और ये सारी की सारी शीट्स को आप dashboard के कंपोनेंट्स के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से आप अपना साइज़ जो है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं, रेंज अपनी और डिफरेंट किस्म के साइजेस जो हैं वो यहाँ से देख सकते हैं। आप डिफ़ॉल्ट पे भी सिलेक्ट कर सकते हैं and then you can also use this device preview, और यहाँ से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं डिफरेंट किस्म की चीज़ों को। यूजुअली what happens कि आप यहाँ पे अपने dashboard का साइज़ जो है वो खुद से सिलेक्ट करते हैं and then you put your range. आप फिक्स साइजेस भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे फिक्स साइज़ को चूज़ किया। कस्टम की बेस पे यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि कौन सी स्क्रीन पे मेरा dashboard जो है वो बेस्ट फिट बैठेगा। जैसे आप डिफरेंट किस्म की वेबसाइट्स बनाते हैं तो आपको डिफरेंट डिवाइसेस की लेआउट का पता होना चाहिए। जैसे ये फुल स्क्रीन एच डी के अंदर आप देख सकते हैं ten twenty four multiplied by seven sixty eight है, और फिर आपके पास डिफरेंट किस्म के dashboard बोर्ड्स यहाँ पे जो हैं वो मौजूद हैं, जिसमें पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन का भी है, स्टोरी भी है, letter portrait, legal, A three, A four. ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस किस्म के जो डेस्कटॉप है उस पर इसे यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जेनरिक डेस्कटॉप को मैं चूज़ करता हूँ। चूज़ करने के बाद ये मेरे पास एक लेआउट आ गया। I can also change this one, but it depends कि आप क्या चाहते हैं। फिर ऑटोमेटिक पे अगर आप क्लिक करें, the dashboard will resize to fit any screen it displays on, यानी कि ये dashboard एक ऐसा dashboard है, आप जहाँ कहीं भी इसको प्लेस करेंगे वो ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सिव वे के अंदर आपका dashboard एडजस्ट हो जाएगा। And the best option is this one to choose, तो इस वजह से मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। It's up to you कि आपका dashboard किस काम के लिए यूज़ हो रहा है। अगर आप पेपर्स के लिए यूज़ कर रहे हैं, you can also modify this according to your papers या पब्लिकेशन। थीसिस के लिए यूज़ करें तो आपको ए फोर साइज़ का पेपर जो है उसे देखना पड़ेगा। And there are many other things जो इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर हम चेक करेंगे। ये शीट्स हैं, शीट्स का मतलब है जितने भी हमने प्लॉट्स अभी तक बनाए हैं पिछले लेक्चर्स के अंदर वो सारे के सारे यहाँ पे मौजूद हैं। And I can just drag and drop on to here, और ये हमारे पास राइट साइड के ऊपर dashboard यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है ड्रॉप शीट्स here, या डिफरेंट किस्म के ऑब्जेक्ट्स आप यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। On the other side objects के अंदर यहाँ पे अगर आप चेक करें, the best practice is to actually drag and drop these objects from here. For example यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंटेनर है। अगर आप वर्डप्रेस के ऊपर काम कर रहे हैं या एलिमेंटर का आपको पता है तो आपको पता होगा कि वहाँ पे डिफरेंट किस्म के कंटेनर्स होते हैं। कंटेनर्स का मतलब है कि आप एक, एक लाइन बना देते हैं, लेआउट बना देते हैं कि इतने एरिया के अंदर मैंने फ़लाँ चीज़ ऐड करनी है, फिर उसके राइट साइड पे मैंने ये चीज़ ऐड करनी है, लेफ्ट साइड पे ये चीज़ ऐड करनी है। So that's how you can actually use the power of containers here. और कंटेनर क्या होता है, जिसमें कोई चीज़ कंटेन करती है। तो आप बेसिकली बॉक्सेस बना के उसके अंदर ये सारी की सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जिसमें हॉरिजॉन्टल कंटेनर है, वर्टिकल है, टेक्स्ट है, एक्सटेंशन है, डेटा स्टोरी है, इमेज है, ब्लैंक कंटेनर है, वर्क फ्लो है, वेब पेज है, नेविगेशन है।
डाउनलोड का बटन है, एंड देन फिल्टर्स हैं, and there are many other things like Einstein, discovery and so on and so forth. अच्छा, टाइल्ड पे अगर आप क्लिक करेंगे इसका मतलब ये है कि आप जो है बेसिकली हर चीज़ को कॉर्नर, या आप कह सकते हैं कि हर चीज़ का कॉर्नर जो है वो दूसरी चीज़ के साथ फिक्स होगा। फ्लोटिंग का मतलब है कि पूरा डैशबोर्ड कहीं ना कहीं आप जहाँ पे दिल आपका करता है आप चीज़ों को उठा के वहाँ पे रख सकते हैं और वो फ्लोट कर रही होंगे टू डी स्पेस के अंदर। बट टाइल्ड जो है वो एक दूसरे के साथ टाइल्ड अप होंगे। जैसे एक घर बनता है उसके अंदर आपको पता है कि ईंटों के साथ ईंटें जोड़ के हम आगे जो है वो काम करते हैं। फ्लोटिंग के अंदर क्या होता है, एक ईंट यहाँ पे पड़ी है, दूसरी किसी और स्पेस में पड़ी है, तीसरी किसी और स्पेस में पड़ी है। So that's kind of floating space. तो टाइल्ड स्पेस को हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। अच्छा जी, टाइल्ड पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप डैशबोर्ड का टाइटल भी शो कर सकते हैं, whatever you want to do. और मैं यहाँ से जूम आउट करता हूँ। अब देखते हैं कि जी यहाँ हमारे पास यहाँ पे डैशबोर्ड वन है। मैं यहाँ से इसका रीनेम कर लेता हूँ, या आप यहाँ से भी कर सकते हैं, it's totally up to you. मैं यहाँ से कैंसिल करके यहाँ पे रीनेम करता हूँ और इसको बोलता हूँ ज़ीरो एट डैशबोर्ड ज़ीरो वन, ठीक है। सो पहला डैशबोर्ड है हमारा, मैंने इसका टाइटल यहाँ पे दे दिया। What we can do now, we can actually drag and drop different things. और उससे पहले आपको पता है कि मैं यहाँ से एक वर्टिकल कंटेनर को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया वर्टिकल कंटेनर, ठीक है। इसके अंदर मैं यहाँ से बार प्लॉट को ला के यहाँ पे ड्रैग कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मेरा बार प्लॉट यहाँ पे आ गया and this is kind of interactive bar plot जो हमने सबसे पहले बनाया था और उसको मैंने यहाँ पे ड्रैग कर दिया। सेकंड थिंग इज़ मैं एक और हॉरिजॉन्टल कंटेनर यहाँ पे ऐड करता हूँ। अब आप देखते हैं कि ऊपर भी ये जा रहा है, मैं ड्रैग करके ड्रॉप नहीं किया, सिर्फ मैंने बटन दबाया हुआ है एंड ये र-, यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी आ सकता है। सो मैं इसको यहाँ पे ऐड करता हूँ और बार प्लॉट के ऊपर मैं यहाँ पे कोई भी चीज़ ऐड कर सकता हूँ। से फॉर एग्जांपल मैं ये वाला बार प्लॉट ऐड करता हूँ, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे ये वाला बार प्लॉट ऊपर आ गया, दूसरा बार प्लॉट नीचे आ गया। So I can do whatever I want to do. अब मुझे लगता है कि यार ये वाला बार प्लॉट जो है ये इट शुड बी हियर, तो मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकता हूँ। So it's totally kind of interactive bar plot. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास ये बार प्लॉट जो है ये डिफरेंट किस्म की चीज़ें हमें शो करवा रहा है। होवर भी करते हैं तो चीज़ें आती हैं। यहाँ पे ये दूसरा बार प्लॉट है विच वी क्रिएटेड। अब मैं चाहता हूँ स्कैटर प्लॉट आए, तो मैं यहाँ से एक वर्टिकल कंटेनर उठाता हूँ, यहाँ पे राइट साइड पे रख के इधर मैं कह देता हूँ कि ये वाला स्कैटर प्लॉट आएगा एंड यू कैन सी कि यहाँ पे स्कैटर प्लॉट आ गया। ऑब्वियसली स्कैटर प्लॉट को शो करने के लिए you should actually do something like this, ठीक है। और अगर आप स्कैटर प्लॉट के ऊपर जाएं तो हमारे पास ये वाला एक स्कैटर प्लॉट था और ये डायनामिक स्कैटर प्लॉट था। अब आप कहते हैं कि यार ये वाला स्कैटर प्लॉट ठीक नहीं है, तो आप क्या करेंगे, बाकायदा इसको यहाँ से <coughs> डिलीट कर सकते हैं and then you can actually add, sorry, यहाँ पे ओके, तो ये हमारा स्कैटर प्लॉट था। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ and you can actually do a lot of things. For example मैं इसको रिमूव करता हूँ यहाँ से डैशबोर्ड से। अब मैं यहाँ पे एक और, अ, वर्टिकल कंटेनर ऐड करता हूँ। इस जगह पे कंटेनर को ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे डायनामिक स्कैटर प्लॉट ले आता हूँ। तो ये मेरा डायनामिक स्कैटर प्लॉट आ गया। ऑब्वियसली यहाँ पे अब काफ़ी स्पेस जो है ऐसी मौजूद है जो डजेंट मेक एनी सेंस। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल कंटेनर उठाता हूँ, इसको यहाँ पे ले आता हूँ और यहाँ पे लाने के बाद मैं यहाँ पे जियो प्लॉट या पॉपुलेशन का डेटा जो है उसे ऐड कर देता हूँ। नाउ यू कैन सी कि हमारे प्लॉट के अंदर डिफरेंट चीज़ें मौजूद हैं which make sense. For example यहाँ पे चेक करें कि हमारे पास बार प्लॉट भी है, ये वाला प्लॉट भी है, and we can actually scroll down to this plot as well. और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं हमारे पास प्लॉट मौजूद है। और अगर आप गौर करें तो ये वाला प्लॉट हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। अब आप देख सकते हैं कि यार यहाँ पे ना कोई इतना ख़ास खूबसूरत, अ, ये वाला जो है प्लॉट नहीं लग रहा, तो मैं यहाँ से डैशबोर्ड से इसे रिमूव करता हूँ। Now it should make sense like this. यहाँ पे हमारा पॉपुलेशन डेटा आ गया, यहाँ पे ये वाला वर्टिकल कंटेनर है। अब मैं इसको भी रिमूव करता हूँ just to make sense out of it, और यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ and here I can add another horizontal container just to the right of this. यहाँ पे डायनामिक स्कैटर प्लॉट ऐड कर देता हूँ। नाउ यू सी कि हमारे पास एक बेहतरीन किस्म का डैशबोर्ड जो है वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। So it's, it's up to you आप किस तरीके से इसे ऐड करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफरेंट किस्म के फिल्टर्स आपके पास मौजूद हैं, लीजेंड्स भी इन्हें बोला जाता है। आप अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट और डीसेलेक्ट भी कर सकते हैं मेल फीमेल को, और यहाँ से आप अपना, अ, जो है वो डिफरेंट किस्म का जो स्केल है वो भी देख सकते हैं, पॉपुलेशन का जो ये वाला प्लॉट हमने बनाया था। और यहाँ पे एम्बार्क्ड, नल, नल को अगर हम निकाल दें और एक्सक्लूड इसे कर दें तो बाकी तीन बचेंगे, तो आपके प्लॉट यहाँ पे इस तरीके से आ जाएंगे। अब आपको चाहिए एक और प्लॉट आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल कंटेनर ऐड कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे वर्टिकल कंटेनर ऐड करता हूँ like this, you will see कि आपका वर्टिकल कंटेनर सारी की सारी जगह जो है वो घेर लेता है, something like this. So this is a vertical container, और मैंने जहाँ पे इसे ड्रैग किया है यू, यू विल सी कि वो इस तरीके से पूरी की पूरी जगह घेर गया। अगर मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंटेनर ऐड करूँगा सो यू विल सी कि या तो मैं पूरे डैशबोर्ड पे कर सकता हूँ या कम अज़ कम एक प्लॉट के नीचे मैं उसको ऐड कर सकता हूँ। और मैं चाहता हूँ बल्कि यहाँ पे नहीं, इसको यहाँ पे ऐड करूँ एज के नीचे, और यहाँ पे मैं एरिया चार्ट ऐड कर दूँ। So this is how you can actually dynamically create your whole dashboard, ठीक है। और आपकी राइट साइड पे ये सारा कुछ इस तरीके से शो हो रहा होगा। ऑब्वियसली ये डैशबोर्ड तो बन गया है और आपके पास डिफरेंट किस्म की जो स्क्रीन्स हैं वो भी आ चुकी हैं, डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स भी आ चुके हैं। आप मल्टीपल प्लॉट्स को एक ही डैशबोर्ड में ऐड भी कर सकते हैं। It's totally up to you, but it should make sense, क्योंकि जो भी डैशबोर्ड हो it should make sense out of it. और उसके लिए आपको बेसिकली यहाँ पे इनके टाइटल्स चेंज करने पड़ेंगे हर, हर एक चीज़ के। राइट क्लिक करके एडिट टाइटल पे क्लिक करके you can actually do whatever you want to do. अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ एरिया चार्ट ऑफ सेल्स, इसको मैं ऐड करता हूँ। यू विल सी के एरिया चार्ट ऑफ सेल्स आ गया। डायनामिक स्कैटर प्लॉट की बजाय मैं लिख देता हूँ कि ये है जनाब Titanic fare to age plot, ठीक है। इसको मैं ओके कर देता हूँ और आप देखें यहाँ पे ये चेंज हो गया। बार प्लॉट की बजाय मैं यहाँ पे एम्बार्क्ड को लिख देता हूँ कि एम्बार्क्ड पॉइंट ऑफ टाइटैनिक, ठीक है। सो इसको मैं ओके कर देता हूँ और यहाँ पे वर्ल्ड पॉपुलेशन डेटा लिख देता हूँ, वर्ल्ड पॉपुलेशन डेटा, ठीक है। शीट नेम को कैंसिल कर देता हूँ एंड यू विल सी कि अब ये थोड़ी सी सेंस बनाने लग गया है। एक और तरीकाकार ये है कि आप टाइटल को यहाँ से बोल्ड भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ से बोल्ड किया एंड यू विल सी कि हमारे पास ये बोल्ड टाइटल जो है वो, ओ सॉरी, ये हमारे पास वर्ल्ड पॉपुलेशन, इसको सिलेक्ट करके मैं बोल्ड करता हूँ और ये हमारे पास बोल्ड हो चुका है। आप इसको भी बोल्ड कर सकते हैं, सिलेक्ट करें, बोल्ड करें, फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, whatever you want to do you can do. Colour भी चेंज कर सकते हैं, but I usually like the bold titles. मैं इसको बोल्ड कर देता हूँ and here you go. So इस तरीके से आप डिफरेंट किस्म की चीज़ों के साथ, अ, प्ले आउट कर सकते हैं इनसाइड द dashboard. और यहाँ से आप डिफरेंट किस्म के फिल्टर्स भी लगा सकते हैं, सेलेक्ट भी कर सकते हैं एक स्पेसिफिक सिटी को, एक्सेसरीज को, सब कैटेगरी को भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं और पीछे जाके आप एरिया चार्ट या डिफरेंट चार्ट्स के अंदर चेंजेस भी कर सकते हैं। This is how your dashboard looks like, ठीक है। अब डैशबोर्ड बन गया, ऑब्वियसली इसे सेव भी करना है या आपने पब्लिक भी करना है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस डैशबोर्ड को कम्युनिटी में पब्लिश कर सकते हैं और लोग किस तरीके से इसको व्यू करेंगे एज अ स्टोरी dashboard. अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ, यकीन माने बहुत आसान है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, अगर आप ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, पूरे का पूरा कोर्स टोटली फ्री में आपके सामने हाजिर है। See you in the next one.